किसान भाई नमस्कार। आज मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। मोस्टली किसानों को पता होगी, लेकिन कुछ किसानों को पता भी नहीं होती। आप ये फ़ील्ड देख रहे हो और ये जो फ़ील्ड है आलू का, इसने लगभग साठ से सत्तर दिन अपना कंप्लीट कर लिया है। और किसान ने आज इसमें एक दो दिन पहले यूरिया डाला था, शायद उसमें कैल्शियम क्लोराइड भी मिलाया था। पैड वाली मेड में इसमें ये आलू लगा हुआ है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए, सारा यूरिया कैल्शियम क्लोराइड पत्तियों पर जमा हुआ है। और जब ये पत्तियों पर जम जाता है ना, ये देखिए, इस प्रकार की हालत हो जाती है। ये घुलेगा, पत्ते ऐसे सूखेंगे और यहीं से ब्लाइट की स्टार्ट हो जाती है। जब भी फंगस स्टार्ट हो जाएगी आपकी, और ये ब्लाइट की वहीं से शुरुआत हो जाएगी। इसमें भी शुरुआत हो चुकी है और पूरे फ़ील्ड की यही स्थिति है। किसान भाइयों, जब साठ से सत्तर दिन का आपका प्लॉट हो जाता है ना आलू का, तो उसमें उसका पाला, उसका जो लाख होता है इसका, उसमें इतना ज़बरदस्त हो जाता है कि यूरिया और कैल्शियम क्लोराइड को नीचे जाने ही नहीं देता। वो पत्तियों पर जमा हो जाता है और वो फिर रूप, एक रोग के रूप में आपके फ़ील्ड में, आपके आलूओं में दिखने लगता है। आपका वो रुपया वेस्ट जाता है, आपको स्प्रे में अपना रुपया खर्च करना पड़ता है, अपनी फ़सल को नुकसान पहुंचाते हैं। तो हमेशा ध्यान रहे, पचास दिन के बाद में आप अपने आलू में खाद ना दें, केवल स्प्रे से अपने आलू की फ़सल को आगे ले जाएँ। धन्यवाद।